Hello everyone, welcome back to the channel. Budget 2024 में 87A का rebate जो कि आपको मिलता है, उसमें गवर्नमेंट ने चेंज ना करते हुए भी बहुत बड़ा चेंज किया है, जो कि आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर यदि हमें ऑनलाइन गेमिंग से इनकम हुई हो या लॉटरी से, क्रॉसवर्ड पजल से या फिर शेयर मार्केट या म्यूचुअल फंड से, तो क्या हमें 87A का rebate मिलेगा? सब कुछ इस वीडियो में आज कवर करने वाले हैं। दोस्तों, 87A का rebate बेसिकली आपको New tax regime और ओल्ड टैक्स रेजिम दोनों में ही आपको अलग अलग मिलता है। तो सबसे पहले ओल्ड टैक्स रेजिम की यदि हम बात करें तो यहाँ पे देखिए रूल क्या कहता है। रूल ये कहता है कि an assessee being an individual resident in India whose total income does not exceed 500,000 rupees, हो गया 5 लाख रुपीस। यदि किसी व्यक्ति की टोटल इनकम एक साल में 5 लाख रुपए से यदि ज़्यादा नहीं है, यहाँ पे दोस्तों टोटल इनकम मेंशन किया गया है, आपको यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है, यहाँ पे ग्रॉस टोटल इनकम मेंशन नहीं किया गया। ये है टोटल इनकम, मतलब कि जिस इनकम पे आपको टैक्स का पेमेंट करना है, यदि वो इनकम 5 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं है तो यहाँ पे रूल क्या कहता है, he shall be entitled to a deduction from the amount of income tax, ठीक है, on his total income which he is chargeable for any assessment year of an amount equal to 100% of such income tax or an amount of rupees 12,500 rupees whichever is less। तो यहाँ पे रूल क्या कहता है दोस्तों कि 5 लाख रुपए या फिर उसके नीचे यदि आपकी इनकम है और उस पे जो टैक्स आपका बन रहा है, या तो वो टैक्स अमाउंट यानी कि 100% वो टैक्स अमाउंट या फिर 12,500 रुपीज़, दोनों में से जो कम होगा वो क्या हो जाएगा, आपका टैक्स फ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने ओल्ड टैक्स रेजिम का स्लैब रेट नोट डाउन किया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। वो फाइनेंशियल ईयर 24 और 25 के लिए एप्लीकेबल होगा, मतलब कि असेसमेंट ईयर 25 और 26 की जब itr file की जाएगी तो उसमें ये अप्लाई होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसा कि ये रूल कहता है, यहाँ पे आपने भी रूल देखा कि इस रूल में क्या बोल रहा है कि 5 लाख रुपए तक यदि आपकी इनकम है तो यहाँ पर 2.5 लाख रुपए तक तो 0% से टैक्स रेट लगता है, ठीक है। और इसके बाद 2.5 से लेके 5 लाख रुपए तक के बीच में यदि आपकी इनकम आती है तो उस पर 5% का रेट लगता है। तो 5% का यदि रेट हम यहाँ पे लेके चलें तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ, 5 लाख और 2.5 लाख के बीच का डिफरेंस हो गया 2,50,000 रुपये। तो एक कैलकुलेशन यहाँ पे हम करते हैं, 2,50,000 रुपये का 5% यदि हम दोस्तों निकालें तो यहाँ पे देख सकते हैं 12,500 रुपीज़ हमारे टैक्स आया 5 लाख रुपए तक। तो यदि आपकी इनकम 5 लाख रुपए या इसके नीचे है तो आपका जो भी टैक्स बनेगा, यहाँ पर ये जो अमाउंट आपका आ रहा है ये अमाउंट 87A के रिबेट के लिए एलिजिबल हो जाएगा, ठीक है। और आपको यहाँ पे कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आपकी जो टैक्स हो जाएगी वो हो जाएगी जीरो, ठीक है। ये हो गया ओल्ड टैक्स रेजिम की बात। ठीक, इस रूल के अकॉर्डिंग ही चलते हैं तो बजट 2024 में इसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है। मतलब कि ओल्ड टैक्स रेजिम में जो रिबेट आपको 12,500 रुपीज़ का मिलता था वो एज it is आपको 2024-2025 फाइनेंशियल ईयर में मिलता रहेगा। अब हम आते हैं न्यू टैक्स रेजिम पे कि न्यू टैक्स रेजिम क्या कहता है इससे रिलेटेड। 15 BAC का यदि हम यहाँ पे डिस्कशन करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि where the total income does not exceed 700,000 rupees, मतलब यदि किसी पर्सन की इनकम जो है 7 लाख रुपए से यदि क्रॉस नहीं करती है तो उस केस में क्या होगा, the assessee shall be entitled to a deduction from the amount of income tax on his total income which he is chargeable to tax for any assessment year for an amount equal to 100% of such income tax or an amount equal to 25,000 rupees whichever is less. New tax regime में यहाँ पे ओल्ड टैक्स रेजिम के मुकाबले क्या मिल रहा है डिडक्शन, मैक्सिमम आपको 25,000 रुपीज तक मिल रहा है, ठीक है। और या फिर आपका यदि 7 लाख के अंडर में यदि इनकम है उस पर जो आपका टैक्स कैलकुलेट होगा वो अमाउंट और 25,000 जो दोनों में से कम होगा वो आपका टैक्स फ्री होता है। तो न्यू टैक्स रेजिम में जो रूल यहाँ पे निकाला गया कि 7 लाख रुपए से यदि आपकी इनकम एक्सीड नहीं करती है तो उस केस में मैक्सिमम आपको 25,000 रुपये तक का डिडक्शन यहाँ पे मिलने वाला है। तो यदि हम यहाँ पर एक बार इसको न्यू टैक्स रेजिम का यदि स्लैब रेट देखें तो बजट 2024 में न्यू टैक्स रेजिम की जो स्लैब रेट थी उसको चेंज कर दिया गया। यहाँ पे 3 लाख रुपए तक आपको नील के रेट से टैक्स पे करना है। यदि 3 से 7 के बीच में यदि आपकी इनकम आ रही है तो उस केस में 5% का टैक्स आपको देना है। मतलब यहाँ पे चेंज कर दिया गया। पहले 3 से 6 था, 6 से 9 था, 9 से 12 था, 12 से 15 था और एबव 15 लाख, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चेंज कर दिया गया। यहाँ पे दो स्लैब रेट आप देख सकते हैं, 3 से 7 और 7 से 10 वाले में चेंजेस किया गया। तो 3 से 7 में 5% और 7 से 10 में 10% का रेट यहाँ पे लगाया गया। अब दोस्तों जैसे कि ये रूल जो आपने अभी देखा, ठीक है, यहाँ पे जो रूल हमने अभी देखा कि यदि किसी व्यक्ति की इनकम 7 लाख रुपए से एक्सीड नहीं करती है एक साल में, उसको मैक्सिमम 25,000 रुपीज का क्या मिलेगा, 87A में रिबेट मिलेगा। अब Budget 2024 में ये जो है स्लैब रेट चेंज कर दिया गया। तो यदि यहाँ पे हम 7 लाख रुपए की जो हम बात कर रहे हैं, तो 7 लाख पे यदि हम टैक्स का कैलकुलेशन करें तो कितना टैक्स आएगा। ठीक, यदि आप इन दोनों का डिफरेंस निकालिए 3 से 7 का, तो 4 लाख रुपए आता है। तो 4 लाख रुपए पे हम एक कैलकुलेशन कर लेते हैं, 5% के रेट से हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे टैक्स हमारा कितना आ रहा है, 20,000 रुपीज आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट ने कोई भी चेंज नहीं किया है, 87A में कोई भी चेंज नहीं किया Budget 2024 में, लेकिन चेंज ना करते हुए भी उसने बहुत बड़ा चेंज यहाँ पे कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 7 लाख रुपए तक सिर्फ और सिर्फ 20,000 रुपीज़ का टैक्स आ रहा है, जो कि 87A में रिबेट के तौर पे काउंट किया जाएगा। मतलब कि यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि अब आपको ये 25,000 रुपये जो आप यहाँ पे रूल देख रहे हैं, ये 25,000 रुपये अब आपको नहीं मिलेगा। अब आपको यहाँ पे 20,000 रुपीज़ का ही केवल आपको 87A में रिबेट मिलेगा। अब दोस्तों इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की गई थी 5 जुलाई को। गवर्नमेंट ने अचानक से क्या कर दिया कि यूटिलिटी में चेंजेस ला दिया और पोर्टल पे भी इसने चेंज कर दिया। क्या चेंज किया, ठीक है, तो यहाँ पे ओल्ड टैक्स रिजीम में क्या था कि स्पेशल रेट हो नॉर्मल रेट हो, बोल दिया गया कि कोई भी आपको 87A में रिबेट हम नहीं देंगे। लेकिन कुछ समय के बाद ये सुनाई दिया कि भाई हम ओल्ड टैक्स रिजीम में क्या करेंगे, आपको रिबेट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, जो भी स्पेशल रेट की इनकम हो या नॉर्मल रेट की इनकम हो आपको रिबेट प्रोवाइड करेंगे 87A में। बस केवल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो सेक्शन 112A का है, यानी कि शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड का, इस पे हम आपको रिबेट नहीं देंगे। लेकिन New tax regime इन्होंने कहा कि भाई जो आपकी स्पेशल रेट वाली जो इनकम है, ठीक है, मतलब कि जो आपकी ऑनलाइन गेमिंग की इनकम है, क्रॉसवर्ड पजल्स हो गया, लॉटरी की इनकम हो गई, वर्चुअल डिजिटल असेट हो गया, ये सब जो स्पेशल रेट वाली इनकम इस पे कि 30% का रेट लगता है, म्यूचुअल फंड शेयर मार्केट के, इस पे हम क्या करेंगे, आपको 87A का जो रिबेट है वो हम आपको नहीं देंगे। तो दोस्तों ये जो इंपॉर्टेंट चेंज किया गया, इसके वजह से गवर्नमेंट ने क्या किया, 87A को Budget 2024 में कोई भी यहाँ पे टच नहीं किया और जो एज it is चला आ रहा था कि आपको 7 लाख रुपए तक की रिबेट मिलेगी और 7 लाख रुपए तक आपको 20,000 का ही केवल रिबेट मिलेगा असेसमेंट ईयर 25 और 26 के लिए। तो जैसे कि यहाँ पे 25,000 रुपीस लिखा हुआ है कि 25,000 रुपीस आपको मैक्सिमम Rebate 87A में मिलेगा, ठीक है। तो ये जैसे कि आपने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे 7 लाख रुपीस तक तो हमारा टैक्स 20,000 रुपीस आ रहा है। इसके बाद जो रिमेनिंग 5,000 रुपीस है उसके लिए हमको इस स्लैब में घुसना पड़ेगा। यहाँ पर 5,000 रुपीस के लिए हमें यहाँ पे 50,000 रुपये की इनकम हमको इस स्लैब में इंटर करना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे लेट सपोज कि यहाँ पे 50,000 रुपीस इनकम होगी, इस पे 5% 10% का रेट निकालते हैं तो हमारा टैक्स यहाँ पे आ गया 5,000। अब ये टोटल जो हमारा हो गया ये 25,000 हमारा टैक्स हो गया। अब ऐसे केस में गवर्नमेंट को Budget 2024 में ये अनाउंसमेंट करना चाहिए था कि यदि आपकी इनकम 7,50,000 रुपीज़ तक यदि है तो उस केस में हम आपको 25,000 का 87A में रिबेट देंगे। लेकिन यहाँ पे कुछ भी गवर्नमेंट ने नहीं बताया। इसका मतलब ये है कि आपको 20,000 रुपीज़ ही केवल रिबेट मिलेगा। दोस्तों यदि किसी पर्सन को मान लीजिए कि यहाँ पर यदि हम इसको गवर्नमेंट ने कुछ बोला नहीं, कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं किया, तो हम यहाँ पे मान लेते हैं कि आपकी इनकम यदि लेट सपोज कि 7,50,000 रुपीज़ यहाँ पे रिबेट के लिए हम क्या कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं, रिबेट के लिए काउंट कर रहे हैं। इसके बाद आपको 75,000 रुपीज़ का आप क्या असेसमेंट ईयर 25 और 26 के लिए आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, ठीक। तो ये अमाउंट यदि आप इसमें ऐड कर देते हैं तो यहाँ पे कितना इनकम हो जाएगा आपका, यहाँ पे इनकम हो जाएगा 8,25,000 रुपीज़। दोस्तों यदि ये जो 25,000 रुपीज़ का रिबेट है यदि हमें 7,50,000 रुपीज़ पे यदि हमको मिलने लगेगा तो उस केस में यदि हमारी इनकम 8,25,000 रुपये भी आती है तो उस केस में हमारी टैक्स क्या हो जाएगी, नील हो जाएगी। तो दोस्तों ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। यदि गवर्नमेंट से हम सभी लोग अपील कर रहे हैं कि इस पे जो है गवर्नमेंट ये जो इनकम है 7,50,000 का इस पे क्लेरिफिकेशन दे। यदि 7 लाख लेके चलते हैं तो 20,000 का ही रिबेट आएगा, इसलिए इस इनकम के लेवल को बढ़ाए, 87A में थोड़ा बहुत अमेंडमेंट करें। यदि नहीं करती है तो फिर हमें 7 लाख पे 20,000 ही लेकर के चलना पड़े। और आप में से काफ़ी सारे लोगों के जो कमेंट थे कि सर यदि हमें केवल ऑनलाइन गेमिंग से इनकम हुई है या लॉटरी या क्रॉसवर्ड पजल से हुई है या फिर वर्चुअल डिजिटल एसेट यानी क्रिप्टो से केवल इनकम हुई है, तो ऐसे केस में क्या हमें रिबेट मिलेगा 87A का? दोस्तों यदि आप अपनी ITR को New tax regime में फाइल करते हैं तो उस केस में जो स्पेशल रेट की इनकम है, यानी ये जितनी भी इनकम है ये सब स्पेशल रेट की है, इस पे आपको 87A का रिबेट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। इवन कि यदि आपकी इनकम 7 लाख के नीचे भी यदि होगी New tax regime में, ओल्ड टैक्स रेजिम में यदि वो 5 लाख के नीचे होगी तो भी आपको रिबेट New tax regime में तो नहीं मिलेगा, लेकिन ओल्ड टैक्स रेजिम में आपको रिबेट मिलेगा। तो इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि 87A का रिबेट यदि क्लेम कर रहे हैं तो आपको ड्यू डेट का विशेष ध्यान रखना है। तो होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।